वॉरेन बफेट की तरह वेल्थ तो हर कोई क्रिएट करना चाहता है, लेकिन उस वेल्थ के लिए काफी ज्यादा मेहनत भी लगती है। लेकिन आज के टाइम पर ज्यादातर लोगों को समझ ही नहीं आता कि वो शुरू कहां से करें और खत्म कहां को करें। लेकिन आज आपको मैं बताऊंगी कुछ ऐसे स्टेप्स के बारे में, अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो आने वाले टाइम में आपका फ्यूचर सिक्योर हो सकता है, साथ ही आप फाइनेंशियल स्टेबल भी रह सकते हैं। तो आप इन स्टेप्स को जरूर फॉलो करें। तो क्या हैं ये स्टेप्स, आइए जानते हैं इस वीडियो में। इस वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल स्किप मत करना। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। सबसे पहला पॉइंट है start by making a plan, यानी कि अगर आपको अपनी अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट करनी है तो उसके लिए आपको प्लान बनाना पड़ेगा। सबसे पहले आपको ये सेट करना पड़ेगा कि आपके goals क्या-क्या हैं, कौन-कौन सी प्रायोरिटी पे आपका कौन-कौन सा गोल है, और long term goals, short term goals जो भी हैं उनको आपको पूरे करने हैं। अगर आपके पास गोल होगा तो ऐसे में आप प्लान क्रिएट कर पाओगे और उस प्लान को एग्जीक्यूट भी कर पाओगे, क्योंकि हम हर चीज शुरू करने से पहले एक प्लान बनाते हैं। यहां पर एग्जांपल देती हूँ, जैसे कि हम घर लेने भी जाते हैं तो उसके लिए भी हम प्लान करते हैं कि हमें ऐसा घर चाहिए, हमें इतनी ज्यादा लैंड चाहिए, या टू बी एच के फ्लैट चाहिए, वन बी एच के फ्लैट चाहिए। यहीं हम अगर शॉपिंग करने जाते हैं पूरी लिस्ट तैयार करते हैं कि हमको ये ये चाहिए, ग्रोसरी लेने जाते हैं हम लिस्ट तैयार करते हैं। तो सेम अगर आपको आने वाले टाइम में वेल्थ क्रिएट करनी है तो उसके लिए आपको एक अच्छा और एक सिस्टमैटिक प्लान तैयार करना पड़ेगा। सेकेंड स्टेप है make a budget and stick to it. अब जब भी आप कुछ भी लेने जाते हो, आप एक बजट रेडी करते हो तो आपको उसी बजट पर स्टिक रहना है। आपको बजट से बाहर जाकर कुछ भी ऐसी चीज नहीं खरीदनी है। तो आपको अननेसेसरी चीजों में पैसा वेस्ट नहीं करना है। यहां मैं आपको एक एग्जांपल देती हूं। मान लो कि आप शोरूम में कोई भी ड्रेस देखने गए और आपके पास ऑलरेडी पहले से काफी ड्रेसेस हैं, तो आप उस ड्रेस को लेना अवॉइड कर सकते हो और ऐसे में जो अमाउंट आप ड्रेस में खर्च करना चाहते थे वो अमाउंट आप सेव कर सकते हो। अगर आप अपने बजट पर स्टिक रहते हो तो जो आपने प्लान बनाया है वो प्लान एग्जीक्यूट करने के काफी चांसेस बढ़ जाते हैं और आप अपने फाइनेंशियल goals तक भी पहुंच सकोगे। अब हम बजट रेडी करेंगे तो आपको ये भी पता रहेगा कि आपके मंथली पैसा कहां जा रहा है, कितना खर्च हुआ है, किस किस जगह गया है। साथ ही आपको इसमें यह भी पता चलेगा कि आपने कहीं अननेसेसरी चीज में पैसा तो वेस्ट नहीं किया। और इसके लिए आप काफी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी, उन एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं। तो आप उन एप्लीकेशंस के जरिए अपने मनी को मैनेज भी कर सकते हो, साथ ही आप अपने मनी को ट्रैक भी कर सकते हैं कि आपने कहां कहां ट्रांजैक्शन किया और कितने किए। और आपको ध्यान रखना है कि आपको ओवर स्पेंडिंग नहीं करनी और अपने बजट पर स्टिक रहना है। थर्ड है बिल्ड योर इमरजेंसी फंड। ये एक ऐसा स्टेप होता है जहां से आप अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू करते हो और ये एक फर्स्ट स्टेप है और ये आपको करना काफी ज्यादा जरूरी होता है। अगर आपके पास इमरजेंसी फंड नहीं होते और आपकी ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहां आपको इमरजेंसी फंड की काफी ज्यादा जरूरत पड़ती है, लेकिन तब आपके पास वो नहीं होता, तो ऐसे में आपको ऐसी सिचुएशन नहीं लानी है और आपको इमरजेंसी फंड रखने हैं। और इमरजेंसी फंड के लिए जो भी आप सेविंग करते हो और सेविंग अकाउंट में पैसे रखते हो तो आपको ये चीज भी ध्यान रखनी है कि जितनी आपकी मंथली इनकम है और जितने एक्सपेंसेस आपके हो रहे हैं, टोटल एक्सपेंसेस जितने हैं उसका दस गुना ज्यादा आपके सेविंग अकाउंट में पैसा होना चाहिए। तो अगर आने वाले टाइम में अगर आपकी मान लो जॉब में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है तो ऐसे में आपकी ये इमरजेंसी फंड काम आता है। फोर्थ स्टेप है ऑटोमेट योर फाइनेंशियल लाइफ। अब सबसे पहला आपने सेविंग चालू कर दी है, इमरजेंसी फंड के लिए वो सेविंग आपकी है। दूसरा, आपको अब इन्वेस्टिंग चालू करनी है और इन्वेस्टिंग के लिए काफी ऑप्शंस होते हैं, चाहे आप म्यूचुअल फंड में, स्टॉक में, एसआईपी करा दो, इंडेक्स फंड जो होता है वहां आप इन्वेस्ट करते हो, और लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट है कि आप एसआईपी में इन्वेस्ट करो। तो अगर आप इन्वेस्टिंग चालू कर देते हो तो इससे क्या होगा, जो भी आपके फाइनेंशियल goals होंगे उनके पास आप एक स्टेप क्लोज आ जाओगे। यानी कि अगर आपने इन्वेस्टिंग चालू कर दी है तो आने वाले टाइम में आपका फ्यूचर सिक्योर होगा और इन्वेस्टिंग बेस्ट ऑप्शन है जहां से आप अपनी अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट कर सकते हो। तो जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें कि आप स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं या एसआईपी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब ज्यादातर लोग क्या करते हैं कि जब वो स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो वो एक स्टॉक पिक करते हैं और सारा पैसा उसी में इन्वेस्ट कर देते हैं, लेकिन यहां पर वो काफी बड़ी गलती करते हैं। और ऐसे में अगर वो स्टॉक लॉस में गया तो उनका पूरा कैपिटल जो उन्होंने एक ही स्टॉक में इन्वेस्ट किया है वो भी लॉस में चला जाएगा। तो आपको क्या करना है कि सारा पैसा अपने एक ही स्टॉक में नहीं लगाना है, आपको एक सेफ ऑप्शन भी चूज करना है इन्वेस्टमेंट के लिए, जैसे कि आप एसआईपी करा सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, और साथ ही आप सोवरेन गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्ट कर सकते हो, उसमें काफी अच्छा रिटर्न आपको मिलेगा बजाय अगर आप एक फिजिकल गोल्ड में इन्वेस्ट करते हो तो। और इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने आपको काफी ऑप्शंस बता दिए, म्यूचुअल फंड या Stock Market. इसके लिए आपको Demat Account की जरूरत पड़ेगी। Demat Account का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो आप Demat Account फ्री में ओपन कर सकते हैं और रेफर एंड अर्न के थ्रू भी आप कमा सकते हैं। फिफ्थ स्टेप है मैनेज योर डेट, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आपने कोई भी चीज डेट पर ले रखी है तो सबसे पहले आपको कोशिश यही करनी है कि आपको उस डेट को चुकाना है, और आपको ये भी नहीं सोचना कि हमें दूसरी चीज भी डेट पर लेनी है, कि अगर आपने ऑलरेडी एक चीज डेट पर ले रखी है तो आपको पहले उसे चुकाना है, उसके बाद आपको सोचना है कि दूसरी चीज हम डेट पर लें। और लोगों के दिमाग में एक थिंकिंग बन चुकी है कि वो इजिली उस सामान को ले लेंगे, चाहे वो कार हो चाहे वो होम हो, और उसके लिए वो लोन ले लेते हैं, और अगर वो उसे पे नहीं कर पाते तो ऐसे ही वो डेट ट्रैप में फंसते हुए चले जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है। मान लो अगर आपने होम लोन ले रखा है तो आपको दूसरा कोई लोन नहीं लेना, सबसे पहले आपको कोशिश यही करनी है कि आप उस लोन को चुकाएं। तो जो भी आपने फाइनेंशियल प्लान बनाया है तो उसमें जो प्रायोरिटी आपको देनी है वो आपको देनी है डेट चुकाने में। तो यही वो स्टेप होता है जहां लोग अपने फाइनेंशियल गोल से भटक जाते हैं। वो सोचते हैं कि कोई नहीं, इसे क्रेडिट कार्ड से ले लेते हैं, फिर अगले महीने हम पे कर देंगे। तो जब वो बिल पे करते हैं तो अपने फाइनेंशियल goals का कुछ पैसा वो वहां लगा देते हैं। तो आपको ऐसे नहीं भटकना, आपके जो भी फाइनेंशियल goals हैं आपको उन पर स्टिक रहना है। और सिक्स्थ स्टेप है max out your retirement savings. अब जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमें एक ना एक दिन रिटायरमेंट लेनी ही पड़ती है, क्योंकि हम 60-70 की एज पर काम नहीं कर सकते। तो आपको यह भी ध्यान रखना है कि आपको 25 की एज से अपने रिटायरमेंट goals को भी पूरा करने के लिए सेविंग्स चालू कर देनी है। और रिटायरमेंट सेविंग्स के लिए काफी ऑप्शंस जो कि गवर्नमेंट ने भी ओपन कर रखे हैं, गवर्नमेंट की काफी स्कीम्स मिल जाएंगी, जैसे कि नेशनल पेंशन स्कीम जो कि एक काफी अच्छी स्कीम है, इसमें आपको बेनिफिट्स भी काफी मिल सकते हैं। तो इन स्कीम्स में आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आप रिटायरमेंट सेविंग्स करना चाहते हो तो आप गवर्नमेंट की स्कीम्स में निवेश कर सकते हो और उसमें काफी बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं। सेवेंथ स्टेप है स्टे डाइवर्सिफाइड। आप जो भी मनी जहां इन्वेस्ट कर रहे हो आपको ध्यान रखना है कि आपको एक ही जगह सारा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है। आप अगर अलग-अलग जगह इन्वेस्ट करते हो तो वहां से आपको रिटर्न भी अच्छा मिलेगा और आप अपने मनी को डाइवर्सिफाई कर पाओगे। तो अगर आप अपने investment को डाइवर्सिफाई करते हो तो ऐसे आने वाले टाइम में आप अपने फाइनेंशियल goals के करीब आ जाओगे। और एट्थ स्टेप है अप your earning. आप एक जॉब में लगे हुए हो, कंटिन्यूअसली वही जॉब कर रहे हो, उतना पैसा आ रहा है, तो आपको ये सोचना है कि आप कहीं और से भी अर्निंग कैसे कर सकते हो। जैसे कि आज के टाइम पर सोशल मीडिया के जरिए लोग कितना ज्यादा कमा रहे हैं, कंटेंट क्रिएटर बन के, एफिलिएट मार्केटिंग करके। तो आपको ये चीजों पर भी नजर डालनी है। तो आपको देखना है कि आप कहां से पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हो, काफी ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। और अगर आपको आइडियाज जानने हैं तो उसका लॉन्ग वीडियो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये जो 8 स्टेप्स मैंने आपको बताए हैं, अगर आप इन्हें फॉलो करते हैं और अपने बजट पर रहते हैं, आप अपने फाइनेंशियल goals के काफी ज्यादा करीब आ जाएंगे और आप फ्यूचर में जाके फाइनेंशियल स्टेबल हो पाएंगे। तो इन स्टेप्स को जरूर फॉलो करें और अगर आपको आने वाली वीडियोस ऐसे ही चाहिए तो भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.